2014 से 2019 के बीच रहे कोच Grant Flower ने यहां पर संगीन खुलासे किए हैं पाकिस्तानी बल्लेबाजों के बारे में। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ नीव गोस्वामी और आप देख रहे हैं मुझे India News Sports के यूट्यूब चैनल पर। Grant Flower 2014 से 2019 के बीच में पाकिस्तानी टीम के साथ जुड़े रहे एज अ कोच, बल्लेबाजी कोच। उन्होंने यहाँ पर एक बहुत बड़ा खुलासा किया है। उन्होंने कहा है, एक इंटरव्यू के दौरान उन्होंने ये बात मानी है और उन्होंने साफ शब्दों में कहा है कि 2016 में पाकिस्तान की जो टीम है वो Australia के दौरे पे गई थी और वहाँ पर उन्होंने Younis Khan, जो एक स्टार बल्लेबाज रहे हैं पाकिस्तानी टीम में, उनको कुछ समझाने की कोशिश की थी, लेकिन Younis Khan ने उसी टाइम पर ब्रेकफास्ट टेबल के लिए, ब्रेकफास्ट के लिए सभी लोग बैठे हुए थे, Younis Khan ने खड़े होकर उनकी गर्दन पर चाकू रख दिया था। हालांकि इसके बाद बीच में बीच बचाव करा लिया गया था, लेकिन उन्होंने बताया कि ये बहुत ही दिलचस्प था और बेहद डरावना भी था। आगे उन्होंने एक बात और मानी है, उन्होंने ये भी कहा है कि अहमद शहजाद एक ऐसा करेक्टर है पाकिस्तानी टीम में जो हमेशा हमेशा रिबेलियस करेक्टर शो करते हैं, वो हमेशा बागी बने रहते हैं, हमेशा चीज़ों का विरोध करते हैं, विरोध करते हैं। तो ये बात भी है कि बहुत सी टीमों में उन्होंने माना है कि ऐसे खिलाड़ी हमेशा मौजूद रहते हैं जो बातों का विरोध करते हैं या रिबेलियस करेक्टर होते हैं, लेकिन उन्होंने कहा है कई बार ये सीधा भी पड़ता है और कई बार आपको उल्टा भी इसका झेलना पड़ सकता है। उन्होंने कहा कई बार आप इसकी वजह से स्टार प्लेयर भी बन जाते हैं, कई बार आप इसकी वजह से बिल्कुल पहले पायदान से नीचे भी आ जाते हैं। तो उन्होंने इन्हीं सब बातों के बीच में ये भी बताया कि इस वक्त वो श्रीलंका के बल्लेबाजी कोच बने हुए हैं। 2019 में उन्होंने पाकिस्तान की टीम के साथ अपना नाता छोड़ दिया था और वहीं से अब वो श्रीलंका के बल्लेबाजी कोच हैं। और Younis Khan के बारे में हम आपको बताएं, Younis Khan इस वक्त पाकिस्तान के बल्लेबाजी कोच हैं। हालांकि Younis Khan ने उनकी इस प्रतिक्रिया पर कोई भी जवाब नहीं दिया है, लेकिन उम्मीद है Younis Khan जल्द ही उनकी इस जवाब पर अपना भी कोई काउंटर जवाब देंगे। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा हो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और साथ ही साथ हमारे इस India News Sports के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।